हाय फ्रेंड, जमुना किचन में आप सभी का स्वागत है। आज की रेसिपी है, आज मैं चना का सुसाड़े बना रही हूँ। तो ये चना को 12 घंटा पहले भिगो कर रख दिया था और इसके लिए मैंने दो प्याज काट लिया है, हरी मिर्च काट ली दो, और ये हरा धनिया भी काट कर तैयार कर लिया है। तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। तो ये चढ़ाती है कढ़ाई, अब ये तेल डाल देते हैं, थोड़ा सा ये तेल डाल दिया है। अब तेल को अच्छी तरह इसको गर्म होने दें। तेल गर्म हो गया है अच्छा। अब इसमें धुआँ निकलने लग गया। ये इसके अंदर सूप ऐड कर रही हूँ मैं, तो सूप को अच्छी तरह क्रश कर लिया इसको। ये मैंने क्रश करके सूप डाल दी है। सूप को अच्छी तरह चटकने दे इसको। तो ये सूप चटक चुकी है इसी तरह। अब इसमें ऐड कर देते हैं हरी मिर्च, साथ साथ प्याज भी ऐड कर देते हैं। अब इनको अच्छी तरह फ्राई कर लेते हैं हल्का सा। तो प्याज को इतना सा ही पकाते हैं चना के अंदर। तो ये मैंने पकाया, तीन मिनट हो गया है। अब इसमें ऐड कर देते हैं चना, भिगोया हुआ चना। तो ये इसमें थोड़ा सा पानी जो भी मैं ऐड नहीं किया, मैं इसको साइड में निकाल देती हूँ और इसको अच्छी तरह मिला लेते हैं। और ये भिगोया हुआ चना जो खाते हैं ना, बहुत ही लाभदायक रहते हैं शरीर के लिए, और इसको डेली खाना चाहिए चना को। तो बहुत ही अच्छी रौनक भी आती है चेहरे में और शरीर में। और शरीर को पतला दुबला आदमी तो इसको सेवन करना चाहिए, इसको बॉडी तंदुरुस्त रहती इसको खाने से। तब इनको अच्छी तरह फ्राई होने दे इसको। ये पाँच सात पाँच चार मिनट में पक्का तैयार हो जाएगा। अब इसमें ऐड कर देते हैं नमक। तो ये मैंने स्वाद के अनुसार नमक ऐड कर दिया है। ये मैंने थोड़ा सा सिंधिया नमक भी ऐड कर दिया है, बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है इससे। अब इसमें देसी घी ऐड कर देती हूँ और बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है इनकी।
तो ये चना पक्का तैयार हो गया है। बहुत ही अच्छा पक्का तैयार हो गया ये। ये देखो। चलिए इनको गैस बंद करके प्लेट में शुरू कर लेते हैं। ये चना बनकर तैयार हो गया है। अब इसमें धनिया ऐड कर देते हैं। बहुत ही बढ़िया खुशबू आ रही है इसकी। और ये मेरी रेसिपी आपको कैसी लगी, कमेंट करें और लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और बेल बटन को दबाइए। और धन्यवाद आपको।